हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन व्यसंद मुक्ति तक यह हूं मैं बताने माला हूं आपको कॉफी के बारे में कैफेन कैफेनी जो द्रव्य है यह कॉफी में बहुत अधिक मात्रा में रहता है हम कॉफी पिते उसमें और बाकी मेडिसिंस में रहता है कुछ दवाईयां उसमें कैफेन रहता है कोई सॉफ्ट ड्रिंस जो है कुछ उसमें रहता है कॉफी और हम कॉफी पिते उसमें कॉफी रहते तो हम करीब परीब देड़ सो से 200 मिलिग्राम हर दिन कैफेन हम लेते रहते और जो कॉफी पिनेवाल लोग है वो तो जाद ही लगते तो उससे हमको कॉफी पिने से लोगों को अच्छा लगता है एक pleasurable sensation आता है एक नर्वसने स्चले जाता एक खुद को अच्छा लगता है pleasure of well-being उसको बलते है well-being का sensation pleasurable sensation वो होता है मूर अच्छा हो जाता है ठकान निकल जाती है और फिर हम काम करने के लिए उच्छा भी आ जाता है और इसले हम कॉफी लेते हैं कॉफी से ब्रेन में डोपामिन नाम का जो द्रव्वे उसको वो ज्यादा प्रमाण में त्यार हो जाता है तो उसे प्लेजरेबल सेंसेशन आता तो वह लेना कोई बुरी बात नहीं है मगर होता क्या है कि उसकी जब लट लग जाती है कॉफी की तो फिर प्राब्लम होता है कि कॉफी जब मिलती नहीं है तो फिर उस समय घबरांट होना बेचे नहीं होना फिर ऐसा काम पे अधिक कॉंसेंट्रेशन नहीं होना ख्याल नहीं रहना यार याद नहीं रहना अशकुछ तो भी उसको लगता है कि उस तभी में मैंने कुछ खोया हुआ है उस तभी गड़ बढ़ है और उसको बेचेन होके फिर वह कुछ ना कुछ वह उसका दिमाग में बुरह था कॉफी ह कॉफी की लथ रहती है कॉफी का जादा इस्तेमाल करना कभी कोई होता है उससे काफी केफेन इंटाक्सिकेशन इसको बोलते है कोफी से इंटॉकजिकेट होना और उसमें गया होता है कि उसमें बहुत जादा कॉफी पी लिया मतलब 800 से 1000 मिलिग्राम एक दिन में कॉफी ले लिया तो उसे बहुत ज्यादा इंटॉक्सिकेशन होके चिड़चड़ापन फिर घुस्सा करना एक्साइटमेंट हो जाना एक्साइटेड हो जाना आक्रमक हो जाना लोगों के उपर घुस्सा करना नीन नहीं आना पेट में गड़बड़ी और कोई काम में कॉंसेंट्रेशन नहीं करना मतलब जो चीज के लिए हम कॉफी लेते हैं वही कॉफी ज्यादा लिया तो जो चीज़े के लिए कॉफी लिया हो ज्यादा चीज हो जाती है मतलब तकली बें ज्यादा हो जाती है कभी ज्यादा घुस्ता करकि इसको मार्किट भी कर सकता है वो बाते ज्यादा करना ऐसे इंटॉक्जिकेशन होता है कॉफी हम स्टिमुलिशन के लिए लेते हैं मतलब हमको अच्छा लगना चीज़ले हम कॉफी लेते हैं महरो, coffee की लद्ट लगना वो एक problem है, कि जिसके वाज़े से हम काम ने कर सकते. और ज़्ञदा coffee ले लिया, तो उसका intoxication होना वो भी एक problem है. अच्छा ही है, कि coffee लेंगे ने तो बहुत अच्छा है. महरो हम क्या करते कि कहीं बैटर चलो coffee लेंगे, करके कॉफी पीते हैं। एक social drink करके वो है। कहीं गया तो नहीं कॉफी लो करके बोलते। तो कफी लेते हैं यह ज़का फीं पर जाय नहीं है। वो बिना कॉफी का भी कैसा generate करना वो कलागरी सिखना जरूरी है कोई मैं कॉफी भी ने लेता हूं चाय भी ने लेता हूं और उसमें तभी भी मुझे अच्छा लगता है मतलब अच्छा लगना यह अंदर से आएंगा ना कि कुछ बाहर की चीजे लेने से मुझे अच्छा ल करना excitement generate करना वह मंदुरून करते हैं तो बहुत बहतरीन जिंदगी हम जिएंगे बजय कोई ड्रिंक के ऊपर डिपेंड हो जाना और ड्रिंक लेना तो इंटॉक्षिकेशन जाए उसका इलाज तो ऐसा कोई नहीं है उसको दिरे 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 सुलाना उसको आराम करने देना या उसको सोने के दवा देना और उसको सुलाना जब निकल जाएंगी कॉफी कैफेन शेरीर में से तो अच्छा हो जाएगा और लत इरी किसको है कि नहीं नहीं पांच-छे कप कॉफी दस-दस कॉफी लोग लेते हैं रोज की तो लत जो नशा है वो बंद करना जुरूरी है क्योंकि होतागया कि अपना ब्रेंज वो कॉफी के ओपर डिपेंड हो जाता है उसके ओपर डिपेंडेंस आजाता है कि उसके से होता ही नहीं और वो प्रभ्रॉब्लेमैटिक होता है तो कॉफी के एडिक्टं बहुत सारे होंगे आपके परीचित उनको जरूए वीडियो कीजिएगा सब्सक्राइब करो थैंक यू बेरी मुच